नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही बहुत ही बढ़िया सी recipe. Lauki एक ऐसी सब्जी है जो काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आती है, पर इस तरह से lauki payaj बनाएं, सभी को घर पे पसंद आएगा। उसके लिए आपको एक लौकी ले लेनी है, इसे छील कर अच्छे से वॉश कर लेना है। अब इसे देख सकते हैं इस तरह से लंबे लंबे टुकड़ों में से कट करना है। ध्यान रखें इस तरह से लंबे टुकड़े कीजिएगा। और इसी तरह से मैंने प्याज भी ले लिया, उसे भी लंबे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम गैस को ऑन करेंगे, कढ़ाई रख देंगे, थोड़ा सा तेल डालेंगे। जैसे ही गर्म हो जाएगा तो एक चौथाई चम्मच जितना जीरा डाल दे और ये लंबा कटा हुआ प्याज डाल देना है और इसे थोड़ा सा भून लेना है। एकदम लाल होने तक ना भूने, बस हल्का सा ये गुलाबी हो जाए तब इसके अंदर हम डालेंगे ये लंबी कटी हुई लौकी। तो ये लौकी डालने के बाद इसे हम और एक से दो मिनट तक इसी तरह से भूनेंगे। उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दें, इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लें और ढककर इसे पकाएं तकरीबन चार से पाँच मिनट तक मध्यम आंच पर। चार से पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी जो lauki payaj है दोनों अच्छे से आप देखें कि पक गए हैं। लौकी भी अच्छे से गल गई है। तो इसके अंदर हम डालेंगे अब लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ धनिया पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अच्छे से मसालों को मिलाते हुए तकरीबन एक से दो मिनट तक पकाएं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक से दो मिनट हो गए हैं और हमारी lauki payaj ki Sabji तैयार है। गर्मा गर्म रोटी या राइस के साथ खाएं, बहुत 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 टेस्टी लगती है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको recipe कैसी लगी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।